आचार्य गुरुवर विद्यासागर जी महाराज की याद में गोटेगांव के जैन समाज ने आचार्य विद्या भवन में विनयांजलि सभा आयोजित की। जैन संत आचार्य गुरुवर विद्यासागर जी महाराज का समता भाव धारण कर समाधि मरण होना इस जगत की संपूर्ण आत्माओं के लिए अपूर्णीय क्षति है। विद्यासागर जी महाराज का गोटेगांव चार बार आगमन हुआ और एक बार उनके सानिध्य में पंच कल्याणक एवं गजरत महोत्सव भी हुआ। यह बात श्री पारसनाथ दिगंबर जैन मंदिर कमेटी अध्यक्ष राजकुमार जैन ने कही। कल 18 फरवरी को जैन संत आचार्य विद्यासागर जी महाराज को छत्तीसगढ़ के डोंगरगढ़ में चंद्रगिरी पर्वत पर हुए समाधि मरण के उपरांत आज आयोजित सभा में न केवल जैन बल्कि जैनेतर समाज के धार्मिक सामाजिक संगठनों के साथ ही नगर पालिका परिषद और शैक्षणिक संस्थाओं के सम्मानी जन उपस्थित रहे। इस अवसर पर पत्रकार अनिल जैन ने अपनी भावना व्यक्त करते हुए कहा कि आचार्य विद्यासागर जी महाराज सदी के महान संत थे। उनका चिंतन अद्भुत था, हम सबके लिए अनुकरणीय था। आज हम सब उनकी याद में रो रहे हैं, लेकिन आचार्य श्री अपनी आंखों से अपना उज्जवल भविष्य देख रहे हैं और समता भाव धारण कर समाधि मरण कर गए। इसके लिए हम सब अपनी बंद आंखों से सपने देखते हैं कि हमें भी समाधि मरण मिले। इंदिरा स्कूल प्राचार्य रितु जैन ने अपने भाव व्यक्त करते हुए कहा कि अपूर्व सत्यशीलता, सहनशीलता के धारक, धार्मिक शिक्षा के प्रदाता आचार्य श्री विद्यासागर जी महाराज का भव्यतापूर्वक समाधि मरण हुआ। उनकी आत्मा की जागृति को देखकर हम सब नतमस्तक हैं। आपको बता दें कि कल जैसे ही आचार्य श्री के समाधि मरण की खबर मिली, तब गोटेगांव में भी शोक की लहर छा गई। खबर मिलते ही रात्रि में ही अनेकों भक्त श्रावक श्राविकाएं अपने वाहनों से छत्तीसगढ़ के चंद्रगिरी के लिए रवाना हो गए थे। वहां उन्होंने आचार्य श्री के दर्शन कर अपने भाग्य को सराहा। सुबह आचार्य विद्या भवन में विनयांजलि सभा का कुशल संचालन पूर्व नगर पालिका अध्यक्ष और पारसनाथ दिगंबर जैन मंदिर कमेटी अध्यक्ष राजकुमार जैन ने किया, जिसमें सभी वर्ग के लोगों ने अपने विचारों के माध्यम से आचार्य श्री के जीवन संस्मरण याद कर उन्हें नम आंखों से भावांजलि अर्पित की। गोटेगांव से अनिल जैन की रिपोर्ट।